अलो नमस्कार दोस्तो मैं जयापरकास आप सभी को स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल जेपी स्टडी सिंटर में दोस्तो आज हम पढ़ेंगे लुसेंट का जीके जिसमें भारत के भागौली को उपनाम के बारे में देखेंगे इससे पहले हमने इसका एक वीडियो नामों के बारे में पढ़े हैं इसका यह दूसरा पाथ है अगर वह वीडियो आप लोग को नहीं देखें तो उसका नोट डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैं डाल दूंग आप लोग जाकर देख लिए तो चलिए हम लोग देखते हैं आप एसरी पहलिक नामरी से शहर महलुग का शहर महलूओ का से उसका ज़िए बड़े बिदिंग्ग वहाद जाहता है इसलिए उसका को मैंलू का शहर कहा गया प्रवतो की रानी मसूरी मसूरी को परवतो की रानी बोला जाता है रैलियो का नगर नई दिल्ली क्योंकि दिल्ली में हमेशा किसी न किसी एंदोलन के बज़े से रैली निकलता रहाता है इसलिए नई दिल्ली को रैलियो का नगर किसे बोला जाता है दिल्ली को अगला हम लोग देखते हैं पूर्व का एसकोटलेंड पूर्व का एसकोटलेंड मेघाले अर्थात मेघाले मेघो का सहर मेघाले का है पूर्व का एसकोटलेंड है और भारत के सबसे पूर्व में परता इस साइड भारत की जो नक्सा है इसके पूरव में इस साइड परता मेघाले इसलिए उसे उत्तर भारत का मैंचेस्टर मैंचेस्टर कानपूर उत्तर भारत का तो वह बारा नशी को बोला जाता दान की डलिया 36 गड़ दान की डलिया कौन सी है 36 गड़ को बोला जाता है और चावल की कटोड़ी यदि कुश्चन आजे चावल की कटोड़ी कौन सी तर पश्चिम बंगाल को चावल की कटोड़ी बोला जाता है गेहों की कटोड़ी आजा तो गेहों की कटोड़ी जब कुश जैपूर है भारत का पेरिश कहा है जैपूर मेगो का घर मेगाले यहां क्या मेगो और इधर भी मेगाले दोनों क्या मिलता है तो मेगो का घर कहा हो जाएगा मेगाले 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 में सबसे अधिक वर्षा मेगाले भारत के मेगाले में होता है वहाँ आऊ चेरा पुन ज Ee मसी सरा में सबसे ज्यादा बिश्मेबर सबढम रोत ज़ार सिर्ग सबसे चेरा होने हूं अग्लाे मैं लोग देखते हैं रित्वीक अस्वर क्या है सिरी नगर पहारो की रानी डुंगरपूर पहारो की रानी कौन सा डुंगरपूर को कहा जाता है भारत का उद्ध्यान वेंगलूर को वेंगलूर में कहा जाता है क्योंकि उसे इलेक्ट्रोनिक नगरी भी बोलते हैं अंत्रिक शियान की सहर भी बोला जाता है क्योंकि वहां पर ज्यादा टेड़ इलेक्ट्रिक समान मिलता है उसी बोला जाता है भारत का उद्ध्यान बड़ इधर क्या बारत का बारत का परभेश दूर कहां तो वो भी मुंबाइ की बोला जाता है शुती बस्तरो का राजसानी मुंबाई भारत का हॉली बड़ तो वो भी मुंबई है पबित्र नदी गंगा गंगा को क्या बोला जाता है पबित्र है तो कि गंगा में हम लोग अश्नान करते हैं, गंगा जल को बहुत हम लोग पवीत्र मानते हैं, बिहार का शोक कोशी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, 2008 में जब कोशी नवी बाढ़ रहा था तो उत्री बिहार को बहुत जादा च्हती हुआ था इसे, इसलिए बिहार का शो दामोदर नदी को बोला जाता है पश्चिम बंगाल की जो शोक किष्ण नदी को बोला जाता है वो दामोदर नदी को को टायम की दिदी को टायम की दिदी मलियाला को टायम की दिदी किसे बोला जाता मलियाला को को टायल का दिदी बोला जाता है जुरुबा नगर वारत में सबसे अधी गंदार नदी कोन है किस नदी की पानी गंदी है तो सावर मती नदी यह कोश्चन भीहाद यह लिट के एकजामे पुछा गया था ताला नगडी अलिगड को ताला नगडी बोला जाता है अलिगड में बहुत वरा मुश्लिमों के इंवर्सिटी अलिगड इंवर्सिटी उसे ताला नगडी बोला जाता है राश्टी राजमर्गों का चोरहा कानपूर को क्या बोला जाता राश्टी राजमर्गों का चोरहा पेठा नगरी आगरा आगरा का ताजमल आप लोग देखें सहाँ जहां ने उसको बनवाया दा। आगणा के जमल कहा उत्तर पर्देस में और पेठा अंगि Deswegen में भारत का डॉलिवूल मॉंबई आपको ओला जाता है वहाइटो यह लोगाथ कोire जाता है, आसा करतो ये वीडियो आप लोग को समझ में आ गया, अगर ये वीडियो आपको समझ में आ गया तो हमारे चैनल JP Study Center को लाइक कीजिए, सब्सकाइब कीजिएगा 37-37 वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि हमारे दोरा जो भी वीडियो अप्लोड किया जागा उसका नोटिफिक हिसन आपके पास पहुचे चलिए हम लोग मिलते नेक्स वीडियो में जाए हिन जाए भारत